तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब लोग। तो मैं आ चुका हूँ फिर एक इंटरेस्टिंग सा वीडियो लेकर, जिसमें मैं बताऊंगा कि हम RANK TOKEN किस प्रकार से कलेक्ट कर सकते हैं, ले सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आएगा। उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि रैंक जो टोकन है वो एक रेयर आइटम है जिसे हम डायमंड से परचेस नहीं कर सकते। और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं या इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो नीचे जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है उसे दबाकर बेल आइकन को ऑल पर प्रेस जरूर कर देना। तो चलिए इस वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो आपको रैंक गेम के आगे बिल्कुल लेफ्ट साइड में हीरोइक का मार्क दिख रहा होगा, उस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुलेगा, जिसमें आप राइट साइड पर देख सकते हैं रिवार्ड्स, उसके नीचे आपको दिख रहा होगा व्यू ऑल, यानी कि ऑल रिवार्ड हम व्यू करके देख सकते हैं। तो इसमें आप देख सकते हैं कि मैं अभी इस टाइम पे प्लेटिनियम थ्री पर हूँ, यानी कि मेरे को प्लेटिनियम थ्री से पहले वाला या प्लेटिनियम थ्री का रिवॉर्ड मिल चुका है। अब हम मैं यदि प्लेटिनियम फोर पे जाता हूँ अपनी रैंक अप करके, तो मेरे को तीन गोल्ड रॉयल, तीन रीसप्लाई मैप एंड तीन सौ RANK TOKEN मिल जाएंगे। और उसी प्रकार से मैं डायमंड फोर पे जाता हूँ तो मेरे को बैनर, एक फिफ्टी परसेंट गोल्ड जो कार्ड होता है वो एंड साढ़े तीन सौ RANK TOKEN मिल जाएंगे। तो मैं आपको एक क्लिप दिखा देता हूँ जिसमें मैंने रैंक प्लेटिनियम टू से प्लेटिनियम थ्री में गया और मेरे को ये रिवॉर्ड सब रिवॉर्ड मिला। तो वो क्लिप पहले देख लीजिए। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैं प्लेटिनियम टू में हूँ और मैंने बुया किया और रैंक प्लस हुआ और प्लेटिनियम थ्री में चला गया। तो प्लेटिनियम थ्री रैंक अप करने पर मेरे को जो रिवॉर्ड मिला है ये आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर दो सौ पचास RANK TOKEN और दो और आइटम मेरे को मिले हैं। तो क्लिप आपने देख ली। अब दूसरी जगह मैं बता देता हूँ। तो हम सिंपल सा थोड़ा सा बैक लेंगे और रैंक के आगे जो क्लैश कोड लिखा हुआ है हम उस पर क्लिक करेंगे। उस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुलेगा और फिर रिवॉर्ड में जो व्यू ऑल लिखा हुआ है हम उस पर क्लिक करेंगे। तो इसमें मैं हीरोइक पे हूँ अभी, यानी कि मेरे को हीरोइक का सब रिवॉर्ड मिल चुका है। तो जैसे मैं डायमंड फोर से हीरोइक में गया तो मेरे को एक शर्ट एंड एक बैनर और उसके साथ एक अवतार मिल गया। एंड उसी के साथ मेरे को अभी नहीं मिलेगा, ये सीज़न ख़त्म होगा तो तीन सौ पिचहत्तर RANK TOKEN, पाँच हज़ार गोल्ड एंड तीन सौ फ्रेगमेंट मिल जाएगा ये। लेकिन मेरे को सीज़न रिवार्ड तब मिलेगा जब सीज़न ख़त्म होगा। उससे पहले जो रिवार्ड मिले वो सब मैंने क्लेम कर लिए, जैसे इसमें मेरे को मिले थे तीन सौ दस RANK TOKEN डायमंड फोर पे आने पे। तो हम ये दूसरी जगह है जहाँ से हम RANK Token है वो ले सकते हैं। तीसरी जगह बता देता हूँ मैं अब आपको। तो तीसरी जगह बताने से पहले एक बात बता दूँ कि यदि आप रैंक गेम बहुत कम खेलते हैं तो आपको नहीं पता होगा कि इस प्रकार से भी RANK Token हम कलेक्ट कर सकते हैं। तो इसके लिए मैं आपको एक वीडियो क्लिप दिखा देता हूँ जिसमें हम रैंक जो टोकन है वो गेम खेल कर ले सकते हैं, लेकिन उसके लिए एक शर्त है कि बिल्कुल रैंक गेम ही खेलना है आपको, क्लासिक में नहीं मिलता है, केवल रैंक गेम में मिलता है। तो मैं आपको ले चलता हूँ रैंक गेम उस उस क्लिप पर जहाँ पर मैंने रैंक गेम खेला और बुया किया और मेरे को RANK Token मिला। तो तीसरी जगह मैं जो आपको बताने जा रहा हूँ वो ये रही। यहाँ पर आपको नीचे नीचे दिख रहा होगा RANK Token का निशान, उसके आगे प्लस पंद्रह दिख रहा होगा, यानी कि मैंने जो गेम खेला लगभग सोलह से सत्रह मिनट सर्वाइव हुआ और बुया किया, उसमें मेरे को पंद्रह RANK Token मिला है। ये तभी मिलेगा जब हम रैंक गेम खेलेंगे। तो फ्रेंड्स, आपने देख लिया होगा कि हमको इस प्रकार से भी RANK Token मिल सकता है यदि हम रैंक गेम खेले तो, और लगभग एक मिनट के आसपास का एक RANK Token हमको मिल जाता है। उससे क्या होता है कि हम ज़्यादा सर्वाइव करेंगे तो रैंक बढ़ेगी, उससे हमको RANK Token मिलेंगे एंड वो खेल जितना हम ज़्यादा गेम में रहेंगे उस उतना ही हमको RANK Token और अलग से मिल जाएगा गेम खेलने के बाद। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा कि हम RANK Token किस प्रकार से ले सकते हैं या कलेक्ट कर सकते हैं। और यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं या इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो जो नीचे आपको रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है उसे दबाकर ऑल बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।